Hello and welcome. North East frontier railway की तरफ से एक notification जारी कर दी गई है, जिसमें 5636 पोस्ट्स उन्होंने निकाले हैं। उनका online apply date first June 2022 है और लास्ट डेट 30 जून 2022 है। तो इसको अप्लाई करने के लिए आज मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखाऊंगा कि आप आसानी से इसको किस तरह अप्लाई कर सकेंगे। तो अगर मेरे आप मेरे चैनल पे आप नए हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और मैंने इसके लिए एक WhatsApp GROUP भी क्रिएट किया है, उसको उसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप चाहो तो उसमें ज्वाइन हो सकते हो। इस रिक्रूटमेंट की तरफ से जो भी notification जारी हो जाएगी या जो भी कोई अपडेट होगा वो आपको इस उस WhatsApp GROUP में मिलता रहेगा। तो चलिए देखते हैं देखते हैं कि हम किस तरह इस फॉर्म को अप्लाई करें। इसके लिए आपने सर्च बॉक्स में जाके वहाँ राइट करना है R R C N F R dot in, उसको आपने सर्च करना है और सर्च करने के बाद ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ सारी इंस्ट्रक्शंस दी हुई है, इंस्ट्रक्शंस को पढ़ के और आप यहाँ नीचे जाके न्यू रजिस्ट्रेशन पे आप क्लिक करोगे। जैसे हमने न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक किया, यहाँ आपके लिए तीन ऑप्शंस आते हैं। पहला आपने यूनिट को चूज़ करना है, दूसरा आपने डिपार्टमेंट को चूज़ करना है और तीसरा आपने ट्रेड को चूज़ करना है। और यहाँ पर आप कोई भी गलती ना करिएगा, यूनिट को आपने चूज़ करना है सही और अपने डिपार्टमेंट को चूज़ करना है जो कि आपने जिसमें आपने ट्रेड किया होगा, और यहाँ आपने सिलेक्ट ट्रेड को चूज़ करना है। चूज़ करने के बाद आपने कंटिन्यू करना है। यहाँ पर क्या आप पी डब्ल्यू, क्या आप फिजिकली हैंडीकेप्ड हो? नहीं। डिसेबल्ड हो? नहीं। नेक्स्ट पे क्लिक करना है और ऊपर जाके आपने ओके पे क्लिक करना है। यहाँ पर कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पर आपने कैंडिडेट का नाम लिखना है, उसका फादर्स नेम लिखना है, मदर्स नेम लिखना है, कम्युनिटी लिखनी है, डीओबी लिखना है, जेंडर लिखना है, रिलीजन लिखना है, आधार नंबर देना है, आप चाहो नहीं दे नहीं दे भी सकते हो। और यहाँ पर are you S ex serviceman, वहाँ पर यस are no करना है। वहाँ पर दूसरा एक और ऑप्शन आ रहा है, are you a ward of any of the following, चाहो तो नन कर सकते हो। नीचे एक यहाँ पर आपने ईमेल देना है, उसके राइट साइड में ईमेल को कंफर्म करना है, मोबाइल नंबर देना है, उसको कंफर्म करना है, रेलवे स्टेशन नियर बाई आपने वो देना है, नीचे जाके सिक्स स्ट्रीट नंबर देना है या हाउस नंबर देना है, लोकेलिटी देनी है, विलेज सिटी या टाउन देना है, और स्टेट देना है, डिस्ट्रिक्ट देना है, पोस्ट ऑफिस देना है और पिन कोड आपने देना है। ये सारी डिटेल्स आसान है, आपने देनी है। और फिर अगर आपका temporary address permanent address same है तो यहाँ पर टिक करना है। टिक करने के बाद नीचे यहाँ पर अब आपने क्लास टेंथ की इंफॉर्मेशन देनी है, जिसमें आपका रोल नंबर देना है, क्लास टेंथ का बोर्ड देना है और बोर्ड को स्पेसिफाई करना है। यहाँ पर टेंथ का मार्क्स कार्ड देने मार्क्स देने हैं कि आपके कितने मार्क्स आए हैं।
और टोटल मार्क्स कितने थे वो वो आपने देना है सेकंड कॉलम में और फिर वहाँ पर आपकी परसेंटेज शो हो जाएगी। और तीसरे कॉलम और लास्ट फोर्थ कॉलम में आपने देना है कि आपने किस साल में ये कंप्लीट किया है, टेंथ पास किया है। और नीचे जाके आपने देना है आईटीआई सर्टिफिकेट नंबर क्या है, एनसीवीटी है, एससीवीटी है, आईटीआई कब किस ईयर में आपने पास किया, आईटीआई मार्क्स ऑब्टेनड आपने देना है, कितने में से कितने में से टोटल सम ऑफ मार्क्स थे और आईटीआई में कितने आपने परसेंटेज हासिल की है। यहाँ पर मार्क करना है, टिक मार्क करना है। टिक मार्क करने के बाद यहाँ पर आपने कैप्चा देना है और कैप्चा के बाद आपने क्लिक करना है। मेरी सारे मैंने मैंने अब सारी डिटेल्स दे दी। अब मुझे कैप्चा फिल करना है। जैसे ही मैंने कैप्चा को फिल किया, मुझे क्लिक टू कंटिन्यू पे अब क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही मेरे यहाँ पर ओके करना है। ओके करते ही यहाँ पर सारी डिटेल शो हो गई। अगर मुझे एडिट करना है एडिट भी कर सकता हूँ। नीचे यहाँ के क्लिक करना है, एडिट ऑप्शन, एडिट डेटा पे क्लिक करना है। नहीं मुझे एडिट नहीं करना, मैं ऊपर जाके क्लिक करूँगा और कंटिन्यू में क्लिक करूँगा और यहाँ पर ओके प्रेस करूँगा। ओके प्रेस करते ही यहाँ पर आ, मेरा फॉर्म यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हो गई और यहाँ पर मुझे रजिस्ट्रेशन नंबर इशू हो गया। योर रजिस्ट्रेशन नंबर इज़, और यहाँ पर मुझे नीचे जाके क्लिक here to login पे क्लिक करना है। यहाँ पर मुझे रजिस्ट्रेशन नंबर देना है, डीओबी देना है और कैप्चा देना है। वहाँ के ये तीनों दे के मुझे लॉगिन पे क्लिक करना है। मैंने लॉगिन पे क्लिक किया। अब यहाँ पर मुझे फ़ोटो, साइन और थंब इम्प्रेशन अपलोड करना है। आ, इन तीनों का साइज़ 10 से 40 के बी तक होना चाहिए। फ़ोटो, थंब इम्प्रेशन और सिग्नेचर का साइज़ 10 के बी से 40 के बी तक होना चाहिए। और जो कि आप डॉक्यूमेंट को अपलोड करोगे, सर्टिफिकेट को अपलोड करोगे, जितनी यहाँ पर अपलोड करनी है, DOB, tenth certificate, marksheet और आपकी बाकी सर्टिफिकेट, उसका साइज़ हंड्रेड के बी से तीन तीन हंड्रेड के बी, सौ के बी से तीन सौ के बी तक का होना चाहिए। यहाँ पर आप अपलोड कर सकते हो चूज़ फाइल करके। पहले फ़ोटो अपलोड करना है, फिर सिग्नेचर, फिर थंब इंप्रेशन अपलोड करना है। यहाँ पर टेंथ मार्कशीट को आपने अपलोड करना है। सौ के बी से तीन सौ के बी तक का होना चाहिए जेपीजी फॉर्मेट में। और यहाँ पर बर्थ डीओबी मार्कशीट को अपलोड करना है और नीचे जाके डीओबी सर्टिफिकेट को अपलोड करना है। आपने क्या करना है, चूज़ फाइल पे क्लिक करना है, गैलरी में निकाल, गैलरी में, में से अपलोड करना है। और यहाँ पर आईटीआई का मार्कशीट आपने अपलोड करना है। और यहाँ पर नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट यानी एनसीवीटी या एससीवीटी जो आपको सर्टिफिकेट इशू होगी वो आपने अपलोड करना है। सारी जब आपने अपलोड कर दी तो अपलोड क्लिक पे यहाँ पर क्लिक करना है, अपलोड ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे अपलोड ऑप्शन पे यहाँ क्लिक किया, नीचे जाके आपने I agree पे क्लिक करना है और click here to make payment पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पर आपने पे नाउ पे क्लिक करना है।
और यहाँ पर आपने चूज़ करना है किस मोड से आप पेमेंट करोगे। मैंने यहाँ पर डेबिट कार्ड चूज़ किया, नीचे जाके वहाँ पर क्लिक मैंने किया डेबिट कार्ड पे। यहाँ पर मुझे कार्ड नंबर देना है और एक्सपायरी डेट देना है, सीवीवी नंबर देना है और और नाम लिखना है जो कार्ड पे लिखा हुआ होता है। और इसके बाद पे को पे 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 हमने क्लिक करना है। तो जैसे हमने पे पे हमने क्लिक किया तो क्लिक करने के बाद हमारा एप्लीकेशन सबमिट हो गया और फीस पे भी हो गया। तो अब जाके हमने आ, इसका प्रिंट आउट लेना है, रिसिप्ट का प्रिंट आउट लेना है जो हमने फ़ीस पेड कर दी, और एप्लीकेशन का प्रिंट आउट लेना है। उसके लिए हमने लॉगिन पेज पे जाना होगा। तो लॉगिन पेज पे हमने वही आप हमने वहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर देना होगा। यहाँ जाके हमने रजिस्ट्रेशन नंबर देना होगा, डीओबी देना होगा और कैप्चा देना होगा। फिर लॉगिन करना होगा। लॉगिन के बाद आप इजीली अपना प्रिंट आउट निकाल सकते हो, रिसिप्ट का भी प्रिंट आउट निकाल सकते हो और अपनी एप्लीकेशन का भी प्रिंट आउट निकाल सकते हो।